Hello friends, cooking with Varsha में आपका स्वागत है। मैं Varsha pawar आज लेकर आई हूँ फ्रेंड्स आप सभी के लिए दीपावली स्पेशल मैदे और रवे की मठरी की रेसिपी। ये बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम चीज़ों में और कम समय में झटपट बनकर तैयार हो जाती है। आप ज़रूर बनाइए इस दीपावली पर और आपको बहुत पसंद आने वाली है ये रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए हमने किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया है और कैसे बनाए हैं, तो चलिए देखते हैं और बनाते हैं। इससे पहले आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो चलिए बनाते हैं मैदे और रवे की मठरी। तो इसे बनाने के लिए हमें क्या करना है कि यहाँ पर हम सबसे पहले लेंगे एक कप के लगभग मैदा। तो यहाँ पर हमने एक कप मैदा लिया है और यहाँ पर आधा कप से भी आधा कप हम रवा लेंगे। ये रवा भी इसमें डाल दिया है, थोड़ी सी कुटी हुई हमने सौंफ डाल दी है इसमें और एक चम्मच के लगभग अजवाइन हाथों से क्रश करते हुए इसे भी डाल देते हैं। और अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देते हैं। आधी चम्मच से भी कम हम यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, इससे भी इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ पर हम कड़ी पत्ता बारीक कट करके इसे भी डाल देते हैं, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल दिया है, नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार। और अब हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा मोयन डालेंगे। तो मोयन के लिए मैं यहाँ पर घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, तेल का भी कर सकते हैं लेकिन घी का ज़्यादा अच्छा रहता है। तो मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया है मोयन के लिए। अब देखिए इस तरह से मोयन हमने डाल दिया है, तो समझो मोयन अच्छे से डल चुका है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें पानी डालते हुए इसका आटा लगा लेते हैं। तो आटा हमें क्या करना है कि जिसे हम पूड़ी का आटा लगाते हैं ना, इस तरह से हमें थोड़ा सा टाइट आटा लगाना है, नरम नहीं लगाना है। ये देख सकते हैं आप, टाइट लगाया है। इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देते हैं हम रेस्ट पे। पंद्रह मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स, ये देखिए आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे अच्छे से इसकी लोइयाँ बना लेते हैं। तो लोइयाँ मैं यहाँ पर दो बना रही हूँ, इतने में देखिए मैंने दो लोई बना ली है, दोनों सेम साइज़ की लोई है। अब हम इसे क्या करेंगे, बेल लेते हैं। तो बेलना है हमें, अब थोड़ा सा हमें मोटा रखना है, इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है। मैं आपको बताती हूँ किस तरह से बनाना है इसे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसे बेल लेते हैं। तो इतना मोटा रखा है मैंने, इसे ज़्यादा पतला नहीं किया है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो कट करने के लिए आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको जिस शेप में कट करना है आप उस शेप में कर सकते हैं। मैं इस तरह से लंबे लंबे पीसेस में कट करूँगी। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे करूँगी। इस तरह से मैं सारे कट कर लेती हूँ। ये देखिए ये सारी मठरी मैंने कट कर ली है। इसके जो साइड के किनारे हैं वो निकाल दिए हैं क्योंकि वो कुछ अलग से कटे हुए थे तो उसे हटा दिए हैं मैंने। अब इसमें से मैंने इस तरह से फिर से कट कर लेना है। मैं थोड़ा इन्हें बड़ा बड़ा लंबा लंबा ही रखूँगी। तो ये देखिए इस तरह से ये साइड के किनारे हटा दिए और ये देखिए इस तरह से हमने मठरी को कट कर लिया है। ये सारी मठरी मैंने कट कर ली है और अब हम इसे क्या करेंगे, फ्राई करेंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने कट की है। अब हम क्या करेंगे कि गैस पे ऑयल गर्म करने के लिए रख देते। तो ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो गया है, मतलब हमें धीमा ही रखना है गैस को, ज़्यादा तेज़ फ्लेम पे हमें फ्राई नहीं करना है। तो ये धीमे पे ही हम इसे फ्राई करेंगे तो ये अच्छे से अंदर से फ्राई हो जाएगी। तो अब सारी मठरियों को हम इसमें डाल देते हैं, जितनी एक बार के हमारे वेज में आ जाए उतनी मठरी हम डाल देते हैं। तो इन्हें हम फ्राई होने देते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हल्की हल्की फ्राई होने लगी है। तो मैं इन्हें अभी पलटूँगी नहीं क्योंकि अभी कुछ देर और लगेगी इन्हें पलटने में। तो ये देखिए अब बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है। इसे उलट पलट करके हमने इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है। कुछ देर और फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बन के तैयार हो गई है खस्ता बढ़िया वाली मठरी मैदे और रवे की। ये बहुत ही अच्छी बनी है फ्रेंड्स, आप ज़रूर बनाइए, बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बन के तैयार हो गई है मैदे और रवे की खस्ता मठरी। आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ये झटपट बनने वाली रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आने वाली है ये रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।